Hello students and welcome to our YouTube channel Delhi Institute For Civil Services. आज हम डिस्कस करने वाले हैं प्रॉब्लम्स ऑफ Rural Labour के बारे में। हमने Social Issues के ऊपर बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, अगर अभी तक आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो पहले आप जाइए और प्लेलिस्ट के अंदर वो सारे वीडियोस देखिए और फिर हमारे इस वीडियो के ऊपर आइएगा। तो आज का हमारा टॉपिक स्टार्ट करते हुए हम डिस्कस करते हैं प्रॉब्लम्स ऑफ Rural Labour. सबसे पहले हम जान लेते हैं कि Rural Labour हम किसे कहेंगे। सो Rural Labour हम उस इंसान को कहेंगे जो विलेज के अंदर काम कर रहा है और सिर्फ उनके पास जो सोर्स है अपनी इनकम का वो उनका लेबर है। मतलब उनके पास किसी भी तरीके के दूसरे रिसोर्सेज नहीं है, किसी भी तरीके से दूसरा माध्यम नहीं है जिसके थ्रू वो जो है अपनी इनकम जनरेट कर सके। वो क्या करते हैं, अपना लेबर बेचते हैं और उस लेबर को बेचने के बाद वो क्या करते हैं, अपनी ब्रेड अर्न करते हैं। ये कॉन्सेप्ट हो गया ऑफ Rural Labour. इनके पास किसी भी तरीके का कंट्रोल नहीं होता ओवर लैंड और ओवर कैपिटल। मतलब सिर्फ इनके पास इनका कैपिटल है, सॉरी लेबर है, जिसको इस्तेमाल कौन करता है, कैपिटलिस्ट क्लास इस्तेमाल करता है। तो ये चीज आप यहां पे देख सकते हैं। ऐसे लेबरर को हम कहते हैं Rural Labourer. अब इनकी प्रॉब्लम्स क्या-क्या हो सकती हैं, क्या-क्या परेशानी ये फेस करते हैं, उन्हें एक-एक करके हम डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर की हम बात कर लेते हैं। तो जब हम सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर की बात करते हैं तो इनकी जो भी समय अवधि है वो निर्धारित नहीं होती, कितने समय के लिए इन्हें काम मिलेगा, फॉर मैनी डेज, ये कोई भी तरीके से निर्धारित नहीं। ये कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन करके नहीं जाते, ये किसी भी तरीके से कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं करते कि हमें क्या है 180 डेज के लिए आप रखोगे, 180 डेज के लिए नहीं रखते हो तो ये ये कंडीशंस लगेंगी, हमें निकालते वक्त आपको इन सारी चीज़ों का ध्यान देना होगा, और अगर उसके अलावा आप कोई दूसरा भी काम करवाते हैं हमसे तो उसका एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ेगा। इस तरीके की कोई भी इनका कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता, इनका टेन्योर सिक्योर नहीं होता, इनका टेन्योर जो है वो चेंज होता रहता है। कभी-कभार हम ये भी परेशानी देखते हैं कि इनका बहुत ज्यादा एक्सप्लॉइटेशन होता है, क्योंकि इनको मालूम है कि हमारा टेन्योर जो है वो सिक्योर्ड नहीं है, जितना हमें समय काम मिल रहा है उतना कर लेते हैं, तो इनसे ज्यादा काम भी करवाया जाता है, इनको रखने के लिए इनका ज्यादा एक्सप्लॉइटेशन भी कराया जाता है। अगर इनको निकालने की बात आती है तो ये अपनी वेज रेट गिरा देते हैं, जिसको हम अगली स्लाइड में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहली प्रॉब्लम, इनका कोई भी जो टेन्योर है वो सिक्योर्ड नहीं होता। चलते हैं दूसरी प्रॉब्लम की तरफ और दूसरी प्रॉब्लम को समझने की कोशिश करते हैं, that is veg. जब हम वेज की बात करते हैं तो सबसे पहले हम सिंपल कॉन्सेप्ट समझते हैं ऑफ डिमांड एंड सप्लाई।
हम हिंदुस्तान के अंदर रहते हैं और हिंदुस्तान की पॉपुलेशन कितनी है वो आप सबको मालूम। यहाँ पे अगर मैं बोलूं कि मैं इतने एक्स अमाउंट में आपको पढ़ाऊंगा तो दूसरा इंसान आके खड़ा हो जाएगा कि वो एक्स मांग रहा है, मुझे एक्स का 50% दे दो, फर्क नहीं पड़ता। क्यों? हमारे यहाँ पे डिमांड कम है। ऐसा नहीं है कि डिमांड ऑर्गेनिकली कम है, बट जितनी भी ज्यादा बढ़ जाए डिमांड, सप्लाई के सामने कम ही रहेगी। क्यों? हमारे पास इतने सारे लेबरर्स हैं। फॉर एग्जाम्पल, मुझे एक रोड बनवानी है तो रोड के लिए अगर मैं कॉन्ट्रैक्ट बाहर निकालता हूं, अगर एक इंसान मेरे से 10,000 करोड़ मांग रहा है तो दूसरा बोलेगा मैं 8,000 करोड़ में कर दूंगा, तीसरा बोलेगा 7,000 करोड़ में कर दूंगा। अब वो कॉस्ट कटिंग कहां करेगा? वो लेबरर्स में कॉस्ट कटिंग करेगा। तो ये सारी चीजें आपको समझनी जरूरी है। जब हम बात करते हैं वेज लॉज की, इंडिया के अंदर वेज लॉज हैं। वेज लॉज के बारे में कहा नेशनल कमीशन ऑन लेबरर्स ने कि दिस इज डेड लेटर, इसका कोई मतलब ही नहीं है, आप कितने भी वेज लॉज बना लिए वो इंप्लीमेंट नहीं होंगे। उसके पीछे का रीजन ये है कि डिमांड हमारे यहाँ पे कम है, लेबरर्स की डिमांड कम है और उसके मुकाबले क्या है, सप्लाई ज्यादा है। तो अगर एक लेबरर कहता है कि मुझे 500 रुपए चाहिए तो उसके सामने 5 लोग और आके खड़े हो जाएंगे कि इसे 500 चाहिए, मुझे 250 दीजिए, मैं 250 में सेम आपको काम करके देता हूं। सप्लाई बहुत ज्यादा है, इसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो रही है। बहरहाल इसमें एक पॉजिटिव स्टेप हमें देखने के लिए मिला है जब से नरेगा आया है। ये क्या देता है? 100 डेज एम्प्लॉयमेंट, गारंटीड एम्प्लॉयमेंट। तो जहां जहां नरेगा इंप्लीमेंट हुआ है, प्रॉपरली इंप्लीमेंट हुआ है, वहां के लैंडलॉर्ड्स को नरेगा के अंदर जो दी जाने वाली तनख्वाह है उसको मैच करना पड़ा है। तो ये एक काफी ज्यादा पॉजिटिव स्टेप हमने देखा। इसलिए हमारी दूसरी प्रॉब्लम ये है कि हमारे जो लेबरर्स हैं, रूरल लेबरर्स हैं, उनको वेजेस प्रॉपरली नहीं मिलती। अब चलते हैं अगली प्रॉब्लम की तरफ, and that is capitalist mode of farming. जब हम कैपिटलिस्ट मोड ऑफ फार्मिंग की बात करते हैं तो आप एक चीज साफ-साफ देख पाएंगे कि पहले हमारे यहाँ पे किस तरीके की फार्मिंग होती थी और अब किस तरीके की फार्मिंग होती है। पहले एक स्पॉन्ज इफेक्ट करके हुआ करता था कुछ। क्या है स्पॉन्ज इफेक्ट, उसे समझने की कोशिश करते हैं। स्पॉन्ज इफेक्ट, एक फार्म जो है वो कितने लेबरर्स को अपने अंदर कंज्यूम कर सकता है, कंज्यूम इन द सेंस वो कितने लेबरर्स को जो है एम्प्लॉयमेंट दे सकता है। पहले जो है बहुत ज्यादा हुआ करता था, बट धीरे धीरे क्या आया, मैकेनाइजेशन, मशीन्स, मशीन्स, मशीन्स ने क्या किया, धीरे धीरे लेबरर्स का काम वो खत्म करते चले गए। जो इंसान दस, दस इंसान एक साथ मिलकर काम करेंगे वो अकेली मशीन काम कर दिया करती थी। दूसरी चीज, इसी से क्या हो गया, तो हमारे यहाँ पे प्रोडक्ट जो है वो बढ़ गया, क्योंकि आप खुद जानते हैं कि मशीन जितना काम करेगी उतना इंसान काम नहीं कर पाएगा। तो पहले जो जजमानी सिस्टम पे बेस्ड था फार्मिंग, फार्मिंग पहले कैसा बेस्ड था? जजमानी सिस्टम। अब वो कैसा हो गया? कैपिटलिस्ट। हम आते हैं जजमानी सिस्टम क्या है उसे समझने की भी की कोशिश करेंगे। सबसे पहले स्पॉन्ज इफेक्ट को समझ लेते हैं। तो स्पॉन्ज इफेक्ट जो है वो लूज हो गया, वो लॉस्ट हो गया। It was lost over the period of time. Why it was lost? The reason was कि मैकेनाइजेशन आया, मशीन्स आई काफी ज्यादा, और उसकी वजह से फार्म को अब ज्यादा लेबरर्स की जरूरत नहीं रही। तो एक चीज तो ये। दूसरी आउटलुक में चेंज आया, जजमानी सिस्टम। पहले क्या हुआ करता था, जो जमींदार हुआ करते थे, लैंडलॉर्ड्स हुआ करते थे, उनकी कुछ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी हुआ करती थी अपने लेबरर्स की तरफ। अगर लेबरर्स के परिवार में किसी भी तरीके का कोई भी मांगलिक कार्य होता है या कोई किसी का देहांत हो जाता है, तो उस समय पे लैंडलॉर्ड की ये जो है सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी रहा करती थी कि वो फैसिलिटेट करें अपने लेबरर्स को। बट जैसे जैसे कैपिटलिज्म आया, और कैपिटलिज्म क्या कहता है? Profit. The only aim of capitalism is profit. तो प्रॉफिट आप बढ़ाएंगे कैसे? प्रॉफिट आप वैसे बढ़ाएंगे जैसे जैसे आप सोशल वेलफेयर स्कीम्स को कम करते जाएंगे। तो जमींदार जो हैं, लैंडलॉर्ड जो हैं, वो जजमानी सिस्टम से दूर जाते गए और वो प्योरली कैपिटलिस्ट हो गए कि जितना ज्यादा आप हमें आउटपुट देंगे उतना ज्यादा बेहतर है, और हम आपकी तनख्वाह जितनी कम हो सके उतनी कम करेंगे। क्यों? क्योंकि वो हमारे एक प्रॉफिट का हिस्सा लेके जा रही है। तो ये तीसरा रीजन है जिसकी वजह से प्रॉब्लम अराइज हुई, और ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम बन गई किसकी? रूरल लेबरर्स की। आगे चलते हैं और बाकी प्रॉब्लम्स को हम समझने की कोशिश करते हैं। Next is bonded labour. आप, आप में से कुछ बोलेंगे कि ये तो क्या है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर अबॉलिश कर दिया गया है। बट जितनी चीजें कॉन्स्टिट्यूशन में दी गई हैं, जितने प्रोविजंस कॉन्स्टिट्यूशन में दिए गए हैं, अगर वो वैसे के वैसे without any change, without any distortion implement हो जाए तो हमारी सोसाइटी कितनी बढ़िया हो जाएगी। आजकल जो बॉन्डेड लेबर पाया जा रहा है वो उस फॉर्म में नहीं पाया जा रहा जैसे पहले पाया जाता था। अब इसे जो है वो कन्वर्ट कर देते हैं इन कैजुअल लेबर। एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि इसको जो है ब्लैंकेट डाल दी गई है बॉन्डेड लेबर पे, और आज भी हम बहुत सारे इंडिया के पार्ट्स में इस तरीके का लेबर देख पा रहे हैं जहां पे या तो काफी कम अमाउंट दिया गया है या फिर वो जो लेबर सामने से ले रहे हैं वो अपना हिसाब चुकता करने के लिए ले रहे हैं, जो पुराने जमाने में किसी टाइम पे उन्होंने पैसे लिए होंगे उसका हिसाब चुकता करने के लिए ये चीज ले रहे हैं। तो आप इस भ्रम में मत रहिए कि आज की indian society में यहाँ पे बॉन्डेड लेबर बिल्कुल भी नहीं है। है बॉन्डेड लेबर, बट जो पहले की फॉर्म में था उस फॉर्म में हमें देखने के लिए नहीं मिलता। अगली प्रॉब्लम की तरफ चलते हैं और अगली प्रॉब्लम समझते हैं, problems of non farm landless labour. अब सिर्फ agricultural labour नहीं होते, दूसरे होते हैं नॉन फार्म लैंडलेस लेबर। ये क्या करते हैं, ये रोड्स में काम में आते हैं, रोड बिल्डिंग में, बिल्डिंग्स, ठीक, एंड एक्सेट्रा। मतलब जितने भी फार्म के अलावा फंक्शन हो गए, टैंक बनाना, वेल बनाना, रोड बनाना, बिल्डिंग बनाना, जितने भी तरीके के लेबर हो गए वो क्या आ गए, वो इसके अंडर आ गए। इनकी भी प्रॉब्लम मेजॉरिटी तरीके से सेम ही है। जो प्रॉब्लम agricultural labour फेस कर रहे हैं वैसी प्रॉब्लम ये भी फेस कर रहे हैं, बट इनको थोड़ी सी सहायता मिल जाती है। क्यों? क्योंकि ये ग्रुप में आते हैं, ये वाले जो हैं ये ग्रुप में आते हैं। agricultural labour जो है वो ग्रुप में नहीं आता, वो इंडिविजुअल रहता है, वो अकेला इंसान काम करता है। बट ये वाले जो लेबरर्स हैं इनका एक ग्रुप होता है जो साथ में आते हैं, तो इसकी वजह से इनकी बार्गेनिंग पावर कुछ हद तक बढ़ जाती है, बार्गेनिंग पावर इनकी कुछ हद तक बढ़ जाती है। तो इनका ये बेनिफिट है, बट प्रॉब्लम्स इनकी भी मेजॉरिटी तरीके से सेम ही है, कुछ ज्यादा फर्क नहीं आता। चलिए आगे चलते हैं और अगली प्रॉब्लम को समझने की कोशिश करते हैं कि अगली प्रॉब्लम क्या है। Problems of artisans. So problems of artisans कहां से चालू हुई, इसकी जेनेसिस क्या है, उसे समझने की कोशिश करते हैं। तो ये शुरू हुई ब्रिटिश एरा से। कहां से? ब्रिटिश एरा से। ब्रिटिश एरा के दौरान क्या किया गया, जो इंडियन आर्टिशियंस थे उनके प्रोडक्ट को इंग्लैंड के अंदर एंट्री मना ही कर दी कि इंग्लैंड के अंदर ये प्रोडक्ट नहीं आएंगे। वहां पे इंडस्ट्रियलाइजेशन आया, ठीक है, तो एक प्रॉब्लम तो ये आई। दूसरी, अगर इंडिया के अंदर बात करें तो पहले जो राजा महाराजा हुआ करते थे वो इनको अपने आधिपत्य के अंदर रखा करते थे, इनको सहायता देते थे, इनको जो है पैसों की सहायता करते थे, बट ब्रिटिशर्स को ये चीजों का शौक नहीं था, तो इनका धीरे धीरे काम कम होता चला गया। और उसके बाद अगर हम पोस्ट इंडिपेंडेंस बात करें, पोस्ट इंडिपेंडेंस की अगर हम बात करें तो उस दौरान आप ये चीज देख सकते हो कि जो यहाँ पे है इन्हें सपोर्ट दिया गया, ठीक है, प्रोटेक्शन दी गई, बट वो प्रोटेक्शन ज्यादा कुछ यूजफुल साबित नहीं हुई। उसके पीछे का रीजन ये है कि अब धीरे धीरे चीजें नीचे जाती हुई चली गई। क्यों? क्योंकि इंडस्ट्रियलाइजेशन था। खादी जो है इंसान पहनना चाहता है, पर खादी पहने कैसे? पहली चीज तो गरीब इंसान किस तरीके से खादी पहनेगा, इतना महंगा कपड़ा है, ठीक है, तो एक रीजन तो ये हो गया। दूसरा, इंसान चाहता है फिनिशिंग, तो जितने भी आर्टिस्ट वाले गुड्स होते हैं उसमें फिनिशिंग उतनी बेहतर आपको नहीं मिलती। मशीन मेड गुड में आपको क्या मिलती है, फिनिशिंग भी मिलती है। और दूसरी चीज, मशीन मेड गुड्स जो होते हैं उसका कॉस्ट काफी ज्यादा कम हो जाता है, क्योंकि ऑब्वियसली जितना ज्यादा आप प्रोड्यूस करेंगे उतना ज्यादा आपका कॉस्ट नीचे आता जाएगा। तो ये सारी प्रॉब्लम्स आर्टिशियंस ने भी फेस करी और धीरे धीरे इनका जो पेशा था, पुश्तैनी पेशा था, इसे छोड़ के ये लोग बाहर आते गए।
और ये एक रीजन बन गया माइग्रेशन का भी, ठीक है, अर्बनाइजेशन का भी। आज हम देख पा रहे हैं कि हमारी आज की जो सिटीज हैं वो काफी ज्यादा ओवरलोडेड हैं। उसके पीछे भी एक ये रीजन है क्योंकि आर्टिस्ट जो हैं वो अपना पेशा जो है उन्हें छोड़ना पड़ रहा है। और क्यों छोड़ना पड़ रहा है? क्योंकि वो उतनी आमदनी कमा नहीं पा रहे। तो ये कुछ प्रॉब्लम्स हमने डिस्कस करी of rural labourers. I hope you like this video lecture और आपको चीजें समझ आई होंगी। अगर कोई भी आपके अंदर डाउट है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में मेंशन करिएगा। Thank you very much for watching and please like, share and subscribe our YouTube channel. Thank you.